Maharaja Sayajirao university की आर्ट्स फैकल्टी आए दिन विवादों में घिरी रहती है। तब इस बार आर्ट्स फैकल्टी में एक महिला प्रोफेसर ने अभयम की टीम बुला ली, जिसके बाद ये खबर सामने आते ही यूनिवर्सिटी में काफ़ी अचरज देखने मिली। महाराजा सयाजीराव यूनिवर्सिटी कैंपस की आर्ट्स फैकल्टी में गुजराती विभाग में आज अभयम महिला हेल्पलाइन की टीम आ पहुंची थी, जिसके चलते छात्रों में काफ़ी ज़्यादा अचरज देखने मिल रही थी। दरअसल ये जो महिला हेल्पलाइन की टीम है उसे गुजराती विभाग के प्रोफेसर दर्शिनी दादावाला की ओर से बुलाई गई थी। ये टीम महिला प्रोफेसर दर्शिनी दादावाला की कैबिन में पहुंची थी। आपको बता दें कि कुछ दिनों पहले आर्ट्स फैकल्टी में जो इम्तिहान आयोजित हुए थे उसमें छात्रों तक पेपर नहीं पहुंचे थे और इस मामले में काफ़ी हंगामा भी मचा था, जिसके बाद डीन प्रोफेसर आध्या सक्सेना की ओर से जांच कमेटी का गठन कर जिम्मेदार प्रोफेसरों के सामने कड़ी कार्रवाई करने की बात बताई गई थी। तब आपको बता दें कि सूत्रों के पास से इस मामले में जो जानकारी मिल रही है उसके मुताबिक महिला प्रोफेसर दर्शिनी दादावाला और अन्य प्रोफेसरों के बीच बार बार तकरार होती रहती है। शिक्षा के मुद्दे में ही ये तकरार होती है, जिसके मद्देनज़र साथ ही प्रोफेसर उन्हें मानसिक तौर पर परेशान कर रहे होने के मुद्दे के मद्देनज़र प्रोफेसर दर्शिनी दादावाला की ओर से अभयम महिला हेल्पलाइन की टीम बुलाई थी, ऐसा पता चल रहा है। हालांकि इस बात के सामने आने के बाद यूनिवर्सिटी में काफ़ी हंगामा मचा हुआ है।
अब खबरों से लगातार अपडेट रहना हुआ आसान। BRG news आपके मोबाइल स्क्रीन पर। आज ही BRG news की mobile app Google Play Store और ऐप स्टोर से डाउनलोड करें और खबरों से लगातार जुड़े रहें।